हालो स्टुड़न्स मजा माशो बदा छा खुब सरस खुब सरस चालो तो हवे आजे आपड़े टेक्सबुक माझे आपड़े युनिट लास्ट लेक्चर माँ चालो के रूचे एमा आगल जई रही आछी है जे माँ आपड़े युनिट नमबर 6 I love you teacher एना उपर काम करी रही आता हालन केलर विशे जे कैसरस मजानी माहीती आपड़े शामे आवी दी हालन केलर कोण चे एनी माहीती आपड़े लिदी परब एना टीचर विशे माहीती लिदी चे एमना पैरेंट्स जे चिन्तातू रता एना विशे आपड़े जायनू छे तो हवे शब्द सह हैलन केलर ना जे वर्डस चे एमा आबाबत आपड़े समझवानी चे कि हैलन केलर पोते पोताना जीवन विशे शू डिस्क्राइब करे चे एमा आपड़े जोयू के जारे एमना टीचर आण सुलिवान एमना गरे आवे चे त्यारे एप प्रथम दिवसे हैलनने पोताना रूम मा लई जाये चे अने एने रम्मा माटे एक डौल आपे चे हैलन चे इप फोर वाइल थोड़ा समय माटे एक डौल थी रमे चे अने पची एमना चे टीचर छे ए हैलननी हथेले लेके पाम पाम माँ कैक फिंगर मुमेट करे चे लेके आंगली द्वारा कैक हलन चलन हैलनना हाथ मा थाई चे हैलनने आ मुमेट जे चे ए रोचक लागी मजावियने मा अने हैलनने पण एनी नकल करवानू इमिटेटिंग भरब नकल करवानू चालू के रूँ अने आखरे जारे हैलन परफैक एनू इमिटेटिंग करवा मड़ी त्यारे एने खबर पड़ी कि ये पोते डी ओ एल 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 ये वो शब्द लखी रही चे अने जे एना भी जाहाथ मा चे तो एने खबर पड़ी कि मारा आत्मा जेक एक वस्तू चे एनू का एक नाम चे अन आबाबत जेचे एमा खुबज मजावी रस जाइग्यो अने आ टीचिंग मैथड टीचर नी जेचे एक कंटिन्यू आगलवदेचे अने एमा आपड़े जोयू के पची दर्रोज हैलन अने एमना टीचर एन सुलिवान ए दरोज चालवानी कलेचे अने दरोज अलग-अलग वस्तुनों स्पर्ष करेचे हैलन एक आतती स्पर्ष करेचे अने बिजाहात मा एमना टीचर जेचे ए वस्तुनों नाम जेचे ए फिंगर मूमेट द्वारा दर्शावेचे तो हैलन ने हवे इव लाग वाला यू कि जे काई वस्तु आसपास मारी चे सजीव के निर जीव ये दरेक नीका एक संगना चे एक एक नाम चे अने हवे ये दरेक नाम हैलन ने एक नवो विचार आपे चे क्या शुम महत वश्य आवस्तुनों आनों बंधान के वश्ये ओके तो आवबदा प्रश्णों जेचे एना मगजमा आवे उबाथवा मेंडा अने एक अंदर एने ख्यालाई वोके जे जे वस्तुनों एस्पर्श करे चे अने एना जे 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 नाम चे ए दरेक दरेक नाम एना जीवन साथे जुडाएला चे एटले हवे एने जीवानी जीजीवी साजे चे वधिगई काणके ए सात वर्ष्णी थाई त्यासुदी एने जे वस्तु अड़ी परिचित करावी, वाटर, डॉल, ए बेशब्दा आपड़ी सामे आए वाक्य जेमा एनना टीचर जेचे ए फिंगर मुमेट द्वारा एनने हतेली मा लखे चे, अहीं सुधी युनिट आपड़े लास्ट लेक्चर मा जोयू, बरबर हवे आपड़े युनिट मा आगलव धिय तो आपड़ो दियान आवे, टेक्सबूक पर, स्लाइड पर, अने ध्यानती सामबढ़ीए अने समझिए, तो चालो टेक्सबूक ना पेज पर ओके चालो टेक्सबुक तमारी सामे छे फर्स्ट पेरेग्राफ सेकेंड पेरेग्राफ थर्ड पेरेग्राफ आप पेरेग्राफ आपड़े कंप्लीट के रहा छे अने ए नो मिनिंग शूँँचे नी सम्मरी शूँँचे ए मैं तमने समझावी ओके तो चालो नेक्स्ट पेरेग्राप मा मिस सुलिवान यूज टू टेक मी तू लॉंग वाक्स एवरी मौनिंग मिस सुलिवान जे छे ए दरोज सवार मा मने चालवा माटे लई जयता वाकिंग माटे लई जयता I had a lot of questions to ask मारी पास ए घणा बदा प्रश्ण होता हमने पोच्वा माटे मिस के बनने चालवा जाय छे तो त्यारे हैलने नी साथे प्रश्ण तरी करे छे I would write something on her palm and in turn she would talk into my palm as people talk into a baby's ear I would write something on her palm एलन जे छे ए पोतानो प्रश्ण जे छे ए एमना टीचर नी हतेली मा लखे छे बरबन finger moment द्वारा and in turn अने ना बदला मामिसके नो वलतर जे छे she would talk into my palm एमारी हतेली मा talk, talk सब दो प्राणो जो she would talk into my palm एमारी हतेली मा बोले छे हतेली मा बोले छे ना मतलब एनी परिभाषा जे थाई गई छे के नी वातो करवा माटे तो finger moment चे तो वातो अटले टोक बरबन तो टीचर जे छे ए हतेली मा ए जे हैलन प्रश्ण पूछे एनो reply आपे छे as people talk into a baby's ear जे विरितना बालको जे छे ए नाना बालक ना कान मा वात करता हो इने बरबर छे नाना बालको साथे आपने कान पासे हात राखी एने चाना चाना जे वात एने समझावतो है के ये प्रकार नो माहोल जे छे ये प्रकार नो एट्मोस्फियर जे छे एह हैलन रजुके रूचा है या के मारी साथे मारा टीचर जे छे एविरितना बालको जाने के कोई लोको नाना बालको ना कान मा बात करता हो इने एविरितना हथे अली थी मारा है एनो मारा प्रश्णों जवाब नो उत्तरापता है माई टीचर सेटिस्फाइड माई क्यूरियोसिटी माई टीचर सेटिस्फाइड माई क्यूरियोसिटी मारा शिक्षके मने मारी जे जिग्नाशा आती ये मां संतोस आयपो पर अब मारा जे प्रश्णों चे मने जे जानवनी जी जी विसा चे ये दरेक प्रश्णों ना जवाब मारा टीचर मना आएपो मने जेवाब जान मामा जिगने साथी ये दरेक प्रश्णों ना जवाब मारा टीचर मना आएपो Now everything around me was full of life, love and joy Now everything around me अवे मारी आसपास ये पन काई हतो Was full of life, love and joy एकदम जीवन्त प्रेमाळ औने आनन्द मही हतो हवे मारी आसपास ये पन काई हतो ए जीवन्त प्रेमाळ औने आनन्द मही हतो खुष्णों मा लागतु मने बरबर हत्यार सुदी आ जे emotion आया पाचे ए emotion थी बनी शके के हैलन परीचीत जुनेई वोई काण के एने खबर जुनती के एने आसपास शुँँँचे एनो शुँँपियोग छे बरबर चेनो शुँँँँँचे आपड़ा जीवन्माँ तो एक कोई बाबत नी एने खबर हती जुने शी डॉन्ट शी डॉन्ट नॉबाउट दाट अने हवे परिचित थाई छे टलेवेने लागे चे के मारू जीवन जेचे इद जीवनमा मारी आसपास जेकाई चे एक दम जीवन्त चे प्रेमाड चे अने आनंद मही चे तो आप एरिग्राफ मा आपड़े बाबत सिम्जा के हलन जेचे एना प्रश्णोन जवाब एना टीचर एने खुबज व्यवस्तिता पे चे बरोबर संतोस चनक जवाब ए हलनने मली रही चे अने दरेक विद्यार्तियोने अपेक्षा ओई चे कि पुताना प्रश्णो जेचे ए शिक्षक शामे रजू करे अने शिक्षक एनो व्यवस्तित जवाब आपे संतोस कारण तो ए दरेक विद्यार्तियोने पणवानी मजा आवे बरोबर तो अमे पण एवा प्रेत्न करशो के तमारा काई प्रश्णो और तमने पूछो बरोबर तमने संतोस ताई एवा जवबा में तमने आपीशो ओके बले तमारी साथे के सामे न थी परन्तु वडियो लेक्चर मा तो छी एत्ते मित्रो बरोबर एडले तमारा प्रश्णो तमारा डाउट ओके ये दरेक बाब तमारी साथे शेर करता रे जो we will solve that चालो, next paragraph माझे ये the second stage of learning was more difficult the second stage of learning was more difficult बनवा माटे नूजे बिजु स्टेप अतो बरोबर छे, बिजु स्टेज जेयतो बिजु सोपान जेयतो ये वदारे difficult अतो more difficult, वदारे मुश्केल अतो बरोबर एडले एक स्टेज पूरू थी समझोनो के एक स्टांडर पूरू थी अवे बिजा स्टांडर उपार अथवा एक मैथड पूरी थी, बिजी मैथड उपार तो ही आगर, एक स्टेज पूरू थी के वस तुने अडे छे, आना खबर पडे छे अनू नाम शूच अवे के आगर बदे छे, तो ही सेकंड स्टेज शूँ छे लाट सी देट वाज अल्सो बेज अन दे सेंस अफ टच आ मेथड पूरू बरूबर आ स्टेज पूरू बेज अन दे सेंस अफ टच आ मेथड छे, ये पन स्पर्ष उपर आधारी तती पेलाई स्पर्ष उपर आधारी तती पेली मेथड की एक आतमा वस्तू छे बिजी अथेडी में अंगलीनो स्पर्ष थाई छे नू नाम लखवाम आवे छे सेम, बिजू स्टेज छे एमा पन आज पर्श अगत्यनू छे Miss Sullivan would speak a word and Miss Sullivan would speak a word and ask me to touch her lips and throat slowly Miss Sullivan ए शब्द बोलता अने पची हलने केता के तू तारा हाथ द्वारा मारा होट अने गळू जेचे एनो स्पर्श कर तच गरवर स्पर्शू परत्या मेथड़ छे एनो मतलब एवो त्यो के जारे Miss Sullivan बोले छे and Sullivan बोले छे मना टीचर त्यारे ए हेलननो हाथ पकड़ी अने पोताना होट पर राखे जेती करी अने लिपस मुमेंट शोँ छे कोई पन शब्द बोलाई छे तो लिपस मुमेंट शोँ छे एनो अंदा जो आवे बरबर अटले के जेम आंगली नी निकल करती थी हैलन ये रितना हावे एने होट नी निकल करवानी छे के होट नो तु स्पर्श कर अटले एक केम हलन चलन थाई छे ए बाबत जो अने साथे साथे गड़ू पन स्पर्श वानू केता बरबर अटले गड़ू शाह माटे स्पर्श करवानू केता तो के तिया वाइब्रेशन आवे तो ये वाइब्रेशन ने आधारे एने ख्याल आवे के हो, कईक आपने बोलिये, तो ही आ प्रकार नी मुमेट थाई छे, ओके, I learn to speak through the moments of the lips and vibration in the throat, I learn to speak, हुँ बोलता शिक्षी, through the moments of lips and vibration in the throat, बरबबब, हाँ ओठनी मुमेंट अने गडानु वाइब्रेशन जेचे, इना आधारे हुँ बोलता शिक्षी, When I uttered my first word, it gave me boundless delights, जारे हुँ, पहलो शब्द बोली, मारा जीवन नों पहलो शब्द हुँ बोली, it gave me boundless delight, येने मने अपार आनन्द आपो, येनी कोई सिमाज नों थे, Okay, just imagine the scenario of Helen, जे मोटी थाई छे, साथ वर सूपर नी थाई गई छे, हवे तो आर लर्निंग प्रोसेस चालू छे, अत्यार सुधी, एक शब्द पणे एक यारे बोली नती, अने पची ए बोलता सिख्याचे, तो एक, कि वो खुशी नों माहोल अशे, कि वो आनन्द नों माहोल अशे, Helen माटे, ये दिबस, केटलो, केटलो, अकल्पनी ये, बरबर छे, केटलो ये आपड़े तो कल्पनाद नों करी शक्ये, येटली खुशी खुश अशे, येटली मजामा अशे, बरब, काणके आपड़े तमें सामन्य रितना जो, आपड़ा घरे कोई नानों बाळक छे, अने ए वर्से 6-7 मैने, ये कैंक शब्द उच्चारे चे, तो त्यारे आपड़े केटला खुश थाएजी, तो आधीकरी तो साथ वर्स्ती मूंगी हती, हवे बोलता शेखी, तो एना आनन्दो कोई पारजनों, येनू कोई वर्णन आपड़े करीजनों शक्ये, तो वेना अटर्ड माई फर्स्त वर्स्त वर्ड, इट गेव मी बाउंडलेस दिलाइट, जा रहा हूं, पहलो शब्द बोली, त्यारे मने खुब बज आनन्द था यो, Now I started talking with my toys, stones, trees, and birds in the garden, Now I started talking with my toys, हवे में मारा रमकड़ा हो साथे बात करवानू चालू केरू, stone पत्थर साथे बात करवा माड़ी, trees रुक्षो साथे बात करवा माड़ी, and birds हने पक्षियो साथे, तो हैलन अवे बगी चामा जाये चेन बगी चामा, पताना रमकड़ा साथे, पत्थर साथे, व्रुक्षो साथे, पक्षि साथे, बद्धाई साथे बात करवा माड़ी, माड़ हो आये उचे, बराबर चे, हवे ये बख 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 कि कल बल कल बल कल बल एनू सतत चालो रही छे कान के इतला वर्से आवाज है वो छे इतला वर्से ने खबर पड़ी कि मारा माँ अबिलेटी हाती तो हवे ये सतत वातो करती रही छे I felt amazed and delighted as my sister rained to me when I called her and my dog obeyed my commands I felt amazed and delighted as my sister rained to me when I called her में मारी बेन्ने बुलावी अने दोडा दोड मारा तरफ आवी and my dog obeyed my commands अने मारा कुत्रो जेचे ये मारा आदेशो नू पालन करवा मिडू तो आ मारा मारे कुबज आस्चेरियो अने आनदनी घडिये थी हवे येलने नी बेन्ने बुलावे चे कुत्रा साथे वातो करे चे कुत्राने कमांड आपे चे हवे येने मजा आवे चे उऐ वस ऐबल टु स्पीक उँ बोलवा सक्षम बणी गई उँ बोलवा सक्षम बनी गई एट वज मिरेकल आणे आ एक चमत कारतो येलन मात आ एक चमत कारतो जो कदाँ मिस सुलिवाने ने नौ मळा होँद तो हेलनने आ आवाज चे येनी खात्री थाये जनवत येनी अनुभोती थाये जनवत बरब येटले टाइटल छे ने I love you teacher शिक्षक नुँ योगदाने ना जीवन मा खुब जवदारे छे येनु जीवन जेचे ये समझीलियो के अनुत्ते अरीश हो छे के अनुत्ते पड़चाई हो छे ready ओके चालो नेक्स्ट पेरेग्राप मा When I studied seriously, it seemed more like play than work When I studied seriously, जारे उं गंभिरता थी पनती, it seemed more like play than work काम करता मने रमत जेव लागत आ संटेंस एटलो उसर कारक छे अनुत्ते जीवन मा एटलो एपलाई करवा जेवुचे बरोबर जो आजे तो आजे, आक्षण है तो आक्षण है आ संटेंस ने जीवन मा उतरवा जेवुचे When I studied seriously, जारे उं गंभिरता थी पनती, it seemed more like play than work एक काम करता मने रमत जेवु लागत जो तमे कोई पन कामने seriously लेओ यहने गंभिरता पुरोग करो तो एक काम, काम नहीं पन रमत समान लाग्ष वांच उजे छे, वांच उए काम नार्थमान थी लेवान क्या मने आय पूछे हम वर्ग तोमारे आकटलू करोज पड़से नहीं करू तो आम थसेन, तेम थसेन यह रितना नहीं पन यह जे वांच वाबेसिये छे यह रमत जेमत तेम इसके हलवाश पुर्वक लईये तो ए वांचेलू काम लाग से चो वर्ग तरिके लेशो तो ए थोड़ा समय माट याद रेशे बरबर छे पड़ यहने मंथी लेशो तो ए लांब समय याद रेशे वांचो माटे लखवा माटे एक काम करिये छे एक काम आपने केऊ लागू जोए तो के रमत समान हलवू लागू जोए तो जा पड़े ए बाबत ने ग्रास्प करी शक्की अधरवाईस ए लांब समय याद नो रे बरबर चा आगल वाद ये Whenever anything delighted or interested me Ms. Sullivan would talk about that as if she were a little girl herself Whenever anything I think delighted or interested me जारे कोई पन बाबज्जे छे मने अच्रज पमाडे केमा रसुभो थाई Ms. Sullivan would talk about that त्यारे Ms. Sullivan एना विश्यभात करता as if she were a little girl herself जाने के एपोते एक नानी छोकरी वोई एटले के Helen जवडा थाईने Helen ना टीचर एने बदू समझावता शिखावता अब यहीं आगल एक सेंटेंस चे तमरू ध्यान जशे एक शब्द के Ms. Sullivan would talk about that as if अंडरलाइन कर जो as if ready? पची she लई कूचे पची where लई कूचे W-E-R-E तो यहीं आगल अपने डाउट जो थो जो एके she साथे where क्या मुई क्यूचे लागे ने she साथे तो was आवे ता यहीं she साथे where छे तो शू printing mistake छे कि यह बीजू काई छे यहस फ्रांच आएक language function छे as if as if नो जहरे उप्योग थ्यो वई sentence मा त्यारे त्री जा पूरूस एक वच्चन ना सर्वना मोई third person singular ना प्रोणाउन होए तो एनी साथे पन वेर ज आवे अटले she where आईवूचे अनू reason एनी आगल as if छे तो ए अंडलेंड करवानों मतलब एवो छे क्या आपणे error करेक्शन नो एक question आवे छे पेपर स्टेल मा बरबर तो error करेक्शन मा आबाबत आपड़ी सामय आवी शके as if she was लेकूचे न वस नीचे अंडलेंड चे तो तमारे तियां वेर करवानूचे समझाईचे तो ए ट्रूफो अ सोरी error करेक्शन माटे आपणे आपणे याद राक्षुत अंडलेंड करो अने ये उलागे तो तियां आगल सैड मा error करेक्शन मा आपबत आशब्दने खास त्यान मा लेवो ओके गुड सरस चालो तो जारे पन कोईपन बाबत हैलन ने अचरजपमाडे के रस जागे त्यारे मिसुलिवान एना विशेवात करे जाने के मिसुलिवान जान पोते पन एक नानी छोकरी होयाम She taught subjects like science by making it so interesting that I remembered everything She taught subject like science तिया विगनान जेवो subject मने बनाईवो by making it so interesting ये खुबच रस प्रदर इतना तो यार करीन मने बनाईवो That I remembered everything, जेने कालने मने बद्धू याद रही जुँँ, विग्नान जे वो विसाई जे छे, ए पण हेलन बनी, येना शिक्षक एने बनायु कई रितना, तो के एने खुबज रस्प्रद रितना रजुकेरू, रस्प्रद रितना ए बाबत जे छे नी साम्यावी, अने हेलन ने जे बद्धू याद रही जुँ, तो आपड़ी जे बद्धा सब्जेक्टे बने शे हो, ग्रेजुएट थाई छे अना मतलब शून छे, क्या बद्धू ये भणी नावी छे, जे आपड़े त्यार करिये छे, ये बद्धू अभियास याने करेलो, no doubt, any university, any school मायने करेलो, पाड़ तोशत ते जे आपड़े सब्जेक्टे राचे, बद्धा सब्जेक्टे तयार करती जसे, ओके, Finally, my teacher began teaching me to read, आखरे, मारा शिक्षक मने वाचवानू शिखवाला आग्या, शरू केरू, बद्धा बरबर छे, Finally, my teacher began teaching me to read, आखरे, मारा शिक्षक मने वाचवानू शिखवानू चालू केरू, I first read raised letter and letter on read with brain, I first read raised letter, raised letter उपसावेला शिख, बद्धा बरबर उपसावेला आक्षर जेचे, ए पेला एने वाचवानू बरबर उपसावेला आटले सामनी रिदना, बरबर उपसावेला आटले सामनी रिदना, बरबर उपसावेला आटले सामनी रिदना, पत्र, होके, तो बेशब्द जेचे, एने ध्यान माले जो, तो लेटर उण, रिद विद ब्रेल, पची ब्रेल, महां में वाचवानू चालू केरे, वाट इस ब्रेल, बरबर ब्रेल शुरू चे, तो चालू, यह जहें शब्दा आए वो चे, एटले आटेक्सबुक ना, प्री टास्क महिना विशे माही त्यापी चे, पहला एनो आपड़े अभ्यास करी लेए, जो ही लेए, पचे आगल बद दिये, होके, ओके फ्रेंड्स, तो अहीं आगल जे, अभी, सी, डी तमारी सामे छे, बरबर एमा जो, A, B, C, D, यह दरेक आलफाबेट जेंचे, यह मां डाट्स करेला छे, नीचे बॉक्स छे, इमां डाट्स करेला छे, यह डाट्स जेंचे, एमां तमे जोशो, तो जे का हियां चवईस आल्फाबेट छे ए छवीस आल्फाबेट मां दरेक मां संग्ना का एक अलग लग लग छे मिसके डॉट अलग लग चिक्याए छे जो द्यान थी तो आजे छे ए ब्रेल मां एबिसीडी लखेली छे ब्रेल लिपी बरबण चे अंदलोको मांटे तईने खास वग अई छे अंदलोको जे छे ए पणवा मांटे आ लिपी नो प्योग थाई छे रेडी तो ए ब्रेल लिपी विशे तिया वाद करी छे के पहला ए रेज लेटर फणी वास्ता शिखी अने पची आ ब्रेल आ डॉट्स ने आधारे ने खबर पड़ियो के क्यो शब्द छे क्यो शब्द शूँचे अनू प्रोनांसेशन शूँचे ए बाबत ये आ ब्रेल ल I'll learn to write उनू लगता पण शिखी विट बाथ बनने द्वारा बरब बाथ अटले बनने विट बाथ ओडिनरी आज वेल एस ब्रेल टाइपराइटर सामन्य टाइपराइटर जे चे एना थी पणू लगता शिखी औने ब्रेल लिपी माजे टाइपराइटर उतू एमा पणू लगता शिखी बरबाथ टाइपराइटर टाइपराइटर आम तो तमे जुया आशे के एक समय अतो के टाइपिंग माटे थाईने ए टाइपराइटर नो जू प्योग थतो जे आपड़ा कॉम्प्यूटर नू कीबड वाई जे ये प्रकानू कीबड पण ये थुडू किव प्योटर नू एमा जे बदी कीज जे चे वेल प्रेस थाई शक्यें बदी स्मूध होई चे विरितना ने या थोडू काम जे चे आनू बह अलग चे कदाश टाइपराइटर तमे जोही ओशे तो तमने अंदा जौवी जाशे तो ए टाइपराइटर मापन आपड़े टाइपराइटर पन अने ब्रेल लोको माटे मिसके ब्रेल लिपी माजे टाइपराइटर बने लोतु एमा पन बे मावे लग ताशे खी I was well on my path to becoming a well educated person अने I was well on my path हूँ मारा जीवन नारस्ता मा आगलवधी रहती to becoming a well educated person एक सू शिक्षित व्यक्ती नी राह मा हूँ आगल बदी रहती मिसके अवे एपोते पोताना जीवन मा सू शिक्षित बनी गई चे पोताने जीवन नो जे राह चे रस्तो जे चे एमा एवे educated educated परसंतरी के ओल खाशे तो एक आंदली अने बहरी योती बोलता शेखी लगता शेखी वाचता शेखी खुबच आश्चर्यानी वा अपड़ा माते आपड़ी पासे बद्धू चे अन बद्धू आवड़े चे तो एक काई करता नती तो जो हैलन पासे थी आश्रीक आपड़े लेवाने चे एक dedication हो जोई एक confidence हो जोई एक willpower हो जोई अने एक तमारो guide हो जोई I was provided all the possible opportunities to develop my abilities and I made the maximum use of them I was provided all the possible opportunities मने पूर्ती तको जेचे ए आपड़ा मावती provided लाप पूर्ती तक जेचे शक्यो एटली तक मने आपड़ा मावती to develop my abilities मारी क्षमताओ जेचे एनो विकास करवा माटे थाईने मने पूर्ती तको आपड़ा मावती ती and I made the maximum use of them अने में एनो भर पुरू उप्योग केरू जारे मने तक मली त्यारे में एमा काम केरू मारी abilities तपासवानी वात आवी तो में मारी abilities जेचे ए बतावी में पूर्तो प्रियत नकेरू तो आँ हेलन्ना जिवन नी खुबज अगत्यनी बाबत छे कि येने जे opportunity मली येनो येने भर पुरू प्योग केरोँ छे बरबर तो opportunities जे मले चे आपनने जारे-जारे जो तक मले त्यारेनो लाब लेवो खुब जरूरी छे बरबर त्यारे तमारी पास सरस्म जानी opportunity चे के तमे करे बेटा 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 पनोचे क्या आववाच आवनू रेत्तू नती बरबन फूल अफ टाइम तमारी पासे गणो बदो समय एत्यारे छे जो स्कूल ने बदू लोकडाउन ने बदू नहोत कोरोना नहोत तो तमारी पासे वाट बीजी डे ए उज वाट काणके टूशन स्कूल आवबदू चालू जरे ने तो पची आनू काम करिये आनू काम करिये तो त्यारी परिश्थिती नती तमारी पासे तमारी पासे तमारी पासे टाइम पर पूर छे एनो मैक्सिमाम उप्योग करो अने दरेक सब्जेक छे छे एने पूरतो निया यापो त्यारी टाइम टेबल उपर काम करो ओके तमने ज on my youtube channel चालो गुद्बाई